दोस्तों, आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और एक बहुत ही अच्छी खबर है, लेकिन उससे पहले आप ये देखो, ये है ग्लाइफोसेट। ये फसलों पर छिड़का जाता है और इसकी वजह से लोगों को इस हॉस्पिटल में जाना पड़ जाता है क्योंकि उन्हें इशू हो रहा है कैंसर का। और ये हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि IARC, जो कि WHO की ही ऑर्गेनाइजेशन है, वो 2015 में ये कह चुकी है कि glyphosate is a probable carcinogen for humans. और जो कंपनी है ना मोनसेंटो, जो इस ग्लाइफोसेट को बनाती है और इसको बेचती है राउंडअप के नाम से, आपको सुनकर बहुत हैरानी होगी कि वो कंपनी 10 बिलियन डॉलर का कॉम्पनसेशन दे चुकी है लोगों को, क्योंकि इस ग्लाइफोसेट से कैंसर हो रहा था लोगों को। इनफैक्ट इंडिया में केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब इसे पहले से ही बैन कर चुके हैं। मिडिल ईस्ट की लगभग सारी कंट्रीज ने इसे बैन कर रखा है। यूरोप में बहुत सारे देशों ने इसे बैन कर रखा है। और ये सब कुछ आपने हमारी पिछली वीडियो में बहुत ही स्पष्ट तरीके से देखा था। और अब आपसे हम एक बहुत ही अहम सवाल पूछ रहे हैं कि आप गेस करो कि ये जो मोनसेंटो कंपनी है, इसके 5 लाख से ज़्यादा शेयर्स किस इंसान के पास होंगे? 5000 नहीं, 5 लाख से ज़्यादा शेयर्स। हाँ जी, सही सोच रहे हैं आप, यही यही बिल गेट्स, जो कभी डॉक्टर बन जाता है, कभी ये फार्मर बन जाता है, कभी क्लाइमेट एक्सपर्ट बन जाता है। अब आप देखो कि ये सबको पता तो था कि हाँ ग्लाइफोसेट बहुत गड़बड़ है, इससे कैंसर हो रहा है, सब लोगों को खुलेआम पता था, लेकिन फिर भी सेंटर ने आज तक इसे बैन नहीं कर रखा था और इसी वजह से ये सभी स्टेट्स में धड़ल्ले से यूज़ किया जा रहा था। लेकिन अब एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट हुआ है कि सेंटर ने एक नोटिस इशू करा है 27 अक्टूबर 2022 को कि इस ग्लाइफोसेट के यूज़ को रिस्ट्रिक्ट किया जाता है और सिर्फ और सिर्फ ऑथराइज्ड पेस्ट कंट्रोल ऑपरेटर्स ही इसको यूज़ कर सकते हैं। अब आप यहाँ पे ये पैसों का खेल समझो कि सेंटर ने अभी भी नोटिस इशू करा है, ये ये कोई लॉ नहीं बना है, कोई लीगली एनफोर्सेबल नहीं है ये जो रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है ग्लाइफोसेट पर। अब आप थोड़ी देर के लिए जज बनो और हमारे एक सवाल का जवाब दो कि जब 2015 में ही IARC, जो कि खुद WHO की ही ऑर्गेनाइजेशन है, जिसे तथाकथित बुद्धिजीवी भगवान समझते हैं कि WHO ने जो बोल दिया वही सच है, वो खुद बोल चुकी है कि हाँ भाई ये जो ग्लाइफोसेट है उससे कैंसर हो सकता है, 2015 में बोल चुकी है। फिर भी हमारी सरकार को 7 साल लग रहे हैं इस ग्लाइफोसेट को रिस्ट्रिक्ट करने में, बैन अभी भी नहीं करा है। तो या तो पंजाब की सरकार, तेलंगाना की सरकार, महाराष्ट्र की सरकार, आंध्र प्रदेश की सरकार, ये सब लोग मूर्ख हैं, या फिर सेंटर मूर्ख है, एक तो है ही। या फिर ये जो कंपनी है मोनसेंटो जो इस ग्लाइफोसेट को बना रही है, ये मूर्ख है, या फिर बिल गेट्स मूर्ख है, क्योंकि 10 बिलियन डॉलर के कॉम्पनसेशन दे चुके हैं लोगों को कि हाँ भाई हमारे प्रोडक्ट से कैंसर हुआ है तुम लोगों को, तो ये लो 10 बिलियन डॉलर, या तो ये मूर्ख हुए। तो ये था हमारा पहला सवाल आपसे कि मूर्ख पकड़ो कौन है इनमें से।
अब बात यह आती है, आप समझो इस चीज़ को। अब आप एक बार इमेजिन करो, मान लो कि ग्लाइफोसेट से कैंसर होता है या नहीं होता, ये हमें श्योरिटी नहीं है। फिफ्टी फिफ्टी चांस है कि होता है या नहीं होता, या नाइन्टी टेन चांस है कि नब्बे प्रतिशत है कि नहीं होता, लेकिन दस परसेंट चांस है कि होता है, तब भी इसे बैन कर देना चाहिए। लेकिन यहाँ तो एकदम श्योरिटी से पता है कि हाँ भाई ग्लाइफोसेट से कैंसर हो रहा है, तभी तो दस बिलियन डॉलर के क्लेम्स दिए गए हैं लोगों को, और तभी तो सरकार इसे रिस्ट्रिक्ट भी कर रही है, तभी तो मिडल ईस्ट की सारी कंट्रीज भी इसे बैन कर चुकी हैं ऑलरेडी, तभी तो पंजाब, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश ये स्टेट्स भी इसे बैन कर चुके हैं। तो अब सरकार पिछले सात सालों से क्या कर रही थी, किसके न्योते का इंतज़ार कर रही थी सरकार, ये है हमारा दूसरा प्रश्न आपसे। अब आप कमेंट करके हमें बताओ कि ये माजरा क्या है, हमें तो समझ नहीं आ रहा। बहरहाल ये बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट है कि एटलीस्ट रिस्ट्रिक्ट तो हुआ, लेकिन हम सरकार से रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ थोड़े रिसर्च पेपर्स आप लोग पढ़ लो और साथ में इसे जल्द से जल्द बैन भी करो। और जिन किसानों को इस ग्लाइफोसेट के यूज़ से, जो पॉइजनिंग से जो नुकसान हुआ था, उन किसानों को कॉम्पनसेशन दो। और इसके बैन के बाद जिन किसानों को नुकसान होगा, क्योंकि खेती की कॉस्ट बढ़ जाएगी, तो उन किसानों के लिए भी कुछ हल निकलना चाहिए। अब ये बात आप समझ चुके हैं। अब सीधे चलो हमारे साथ 2016 में। ये है अनिल माधव दवे, हमारे देश के 2016 के एनवायरनमेंट मिनिस्टर। इनकी मृत्यु बहुत ही मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में हुई है। इनकी जो फैमिली है और उनके जो लॉयर है, उनका कहना है कि मोनसेंटो, यही जो कंपनी जो ग्लाइफोसेट बनाती है, और बेयर, बेयर कौन सी कंपनी है जिसने अभी मोनसेंटो को एक्वायर कर लिया है, ये दोनों कंपनीज अनिल माधव दवे पर बहुत ज़्यादा प्रेशर बना रहे थे। किस चीज़ के लिए प्रेशराइज कर रहे थे हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर को? कि हमारे देश में genetically modified seeds, GM seeds को लॉन्च किया जाए। जो अभी अलग किस्सा चल रहा है जीएम मस्टर्ड का इंडिया में, वो कभी और अगली वीडियो बनाएंगे हम। तो ये जो दोनों कंपनीज है ये जीएम सीड्स भी बनाते हैं और ये सब लोग जानते ही है कि बहुत ज़्यादा हानिकारक है। तो अनिल माधव दवे ऑब्वियसली उसे मना कर रहे थे कि हम इंडिया में नहीं लॉन्च होने देंगे। उनकी फैमिली ने ये स्पष्ट लेटर में लिखा हुआ है कि अनिल माधव दवे एक मीटिंग में गए थे जहाँ पे सारे गवर्नमेंट ऑफिशियल्स मौजूद थे। उन्होंने उनके साथ डिनर करा, वो एकदम सही सलामत घर वापस आते हैं, डिनर करते हैं और सुबह चार बजे उनको हार्ट अटैक आ जाता है और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो अब जब सरकार के पास ये केस गया तो सरकार ने एकदम रफा दफा कर दिया कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, और कोर्ट के पास केस गया तो उसने भी रफा दफा कर दिया। लेकिन इनकी फैमिली का अभी तक भी यही स्टांस है कि अनिल माधव दवे एकदम हेल्दी थे, एकदम दुरुस्त थे और ये हार्ट अटैक के पीछे एक बहुत बड़ा रहस्यमयी कारण है। अब आप ये पूरा खेल समझ रहे हो ना कि कितना बड़ा नेक्सस है मोनसेंटो का, बेयर का और बिल गेट्स का। लेकिन अब आप लोग जो ये जानकारी शेयर करते हो, ये जो वीडियो शेयर करते हो, इससे पूरे भारत में लोगों में इसके प्रति बहुत ज़्यादा अवेयरनेस फैली है और इससे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव डेवलपमेंट्स भी हम देख सकते हैं। और यही Team LifeStyle की पिछले दो साल से कोशिश भी है कि लोगों तक ये जानकारी पहुंच पाए, क्योंकि टीवी मीडिया से कवर नहीं करता है ग्लाइफोसेट जैसे टॉपिक्स को। लेकिन आप लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हो ये अवेयरनेस फैलाने में, और Team LifeStyle आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करता है। और अब आप मेरे नेक्स्ट दो वाक्य ध्यान से सुनिए। पहली चीज़, अगर आप इंटरनेशनल प्लान्स और ग्रेट रीसेट समझते हैं और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम क्या कर रहा है वो आपको समझ आने लगा है और उसकी थोड़ी भी जानकारी रखते हैं, तो आपको बस क्रीन लिखकर K R E E N ये लिखकर इस नंबर पर WhatsApp करना है, जिसके बाद आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो और आपको Team LifeStyle की लाइव ट्रेनिंग अटेंड करने के लिए फॉर्म दिया जाता है, जिसमें आपको बेहद ज़रूरी रिसर्च समझाई जाती है और जो इसका सोल्यूशन है IMPH, उसका पार्ट वन आपको समझाया जाता है। दूसरी ज़रूरी बात, बहुत सारे लोग पिछले डेढ़ साल से हर महीने रेगुलर वेबिनार्स अटेंड कर रहे हैं, जिससे एक बड़ा ग्रुप बन चुका है आज, जिनके बहुत स्ट्रॉन्ग बेसिक्स हो चुके हैं और बहुत डीप नॉलेज हो चुकी है इन सारे एजेंडास की कि वर्ल्ड एलिट्स ह्यूमन सिविलाइजेशन को किस दिशा में ले जा रहे हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जिस स्पीड से फैल रहा है, हमें भी उतनी ही स्पीड से IMPH solution की तरफ बढ़ना है। आप जल्द ही ट्रेनिंग अटेंड करें और सोल्यूशन का हिस्सा बने और आप लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग अटेंड करें, क्योंकि तभी वो सोल्यूशन प्रैक्टिकल है। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलते हैं और तब तक आप ये वीडियो ज़रूर देखें ताकि आप और गहराई से सारा गेम प्लान समझ सकें।